हेलो एवरीवन, तो स्वागत है आप सभी का आज के इंपॉर्टेंट जेके सीरीज के वीडियो में। तो आज हम लोग कवर करने वाले हैं अपने general knowledge का सीरीज कितना नंबर 232, ठीक है। तो सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपका history और geography के पोर्शन से, ठीक है। तो बढ़ते हैं अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। आप अपना कॉपी और पेन लेके जल्दी से बैठ जाइए मेरे साथ लाइन टू लाइन लिखने के लिए। और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि मैं ऐसे ही एडुकेशन से रिलेटेड वीडियोस आपके लिए लाता रहता हूँ, चाहे वो कोई भी एग्जाम हो, ssc, bank, railway, कुछ भी, drdo. चलिए तो अपना पहला क्वेश्चन पे चलते हैं। पहला क्वेश्चन है हिस्टोरिया नेचुरेलिया, ठीक है। Historia Naturalia is the famous book of, एक फेमस बुक है हिस्ट, हिस्टोरिया नेचुरेलिया, ये एक फेमस बुक है। किसका है ये, किसके द्वारा ये किताब लिखा गया है? प्लिनी, थेल्स, एरिस्टोटल या फिर इनमें से किसी के द्वारा नहीं लिखा गया। तो हिस्टोरिया नेचुरेलिया नामक जो किताब है, जो फेमस बुक है, वो लिखा गया आपका प्लिनी के द्वारा, ठीक है। Option number A is the right answer. दूसरा question, the process of making map is called. ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट बनता है, यहाँ पे ऑप्शन नहीं है पर मैं आपको यहाँ पे एक वर्ड में आंसर दे दूंगा, ठीक है। The process of making maps, ठीक है, मैप बनाने की प्रक्रिया को हम लोग क्या कहते हैं, ठीक है, तो वो कहा जाता है आपका कार्टोग्राफी, ठीक है, कार्टोग्राफी कहा जाता है। The process of making map, map बनाने का प्रक्रिया को हम लोग कार्टोग्राफी कहते हैं। अभी तो जमाना बदल गया है, पहले जब मैप बनाया जाता था वो हाथ से बनाया जाता था, अभी क्या होता है, अभी कंप्यूटर में मैप बनाया जाता है, ठीक है। तो यही आपका the process of making map is called cartography, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। The one who make maps is known as, the one who make maps, जो मैप बनाता है उसको क्या बोलते हैं, ठीक है। जो मैप, जो प्रोसेस है होता है मैप बनाने का, उसको तो हम लोग कार्टोग्राफी बोलते हैं, और जो मैप बनाता है उसको क्या बोला जाता है, ज्योग्राफर, पॉलिटिशियन, कार्टोग्राफर या फिर एस्ट्रोनॉमर। तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा the one who make maps, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, उसको बोलेंगे कार्टोग्राफर, ठीक है, बहुत इजी। चलिए दूसरा, who is considered as the world first cartographer, world विश्व का पहला कार्टोग्राफर किसको बोला गया है, इरिस्थेनोसेंस, हेकेटुअस, थेल्स या फिर एनिक्समेंडर, एनिक्सीमेंडर, ठीक है। तो who is considered as the world first cartographer, सबसे पहले, विश्व के सबसे पहले कार्टोग्राफर कौन है जिन्होंने मैप बनाया, ठीक है, तो वो है आपका option number D Anaximander. Anaximander ने ही सबसे पहले मैप बनाया था, he was the first one to draw the maps, ठीक है। चलिए Next question, the study of universe is known as, the study of universe is known as, ठीक है, यूनिवर्स का स्टडी या यूनिवर्स का अध्ययन को हम लोग क्या कहेंगे? सिंपल है, कार्टोग्राफी, क्लाइमेटोलॉजी, कॉस्मोलॉजी या फिर इनमें से कुछ भी नहीं कहेंगे। तो the study of universe is called option number C cosmology, ठीक है। कॉस्मोलॉजी, कॉस्मोलॉजी जो है आपका दो वर्ड से मिलके बना है, एक होता है कॉस्मोस जिसका द कॉस्मोस, ठीक है, कॉस्मोस, और एक होता है लोगोस, ठीक है। कॉस्मोस का मतलब हो गया आपका यूनिवर्स, ठीक है, यूनिवर्स, और लोगोस का मतलब क्या हो गया? साइंस, ठीक है, साइंस। चलिए next question, firstly who wrote about the shape of the earth as being spherical? सबसे पहले किसने बताया कि जो अर्थ का जो शेप है वो स्फेरिकल शेप में है? एरिस्टोटल, अलेक्जेंडर वॉन हिपेरेचस या फिर इनमें से किसी ने भी नहीं कहा है। तो पह-, सबसे पहले जो कहे हैं कि अर्थ का जो शेप है वो है आपका स्फेरिकल, वो है आपका option number A Aristotle. Aristotle ने सबसे पहले कहा, इसने, इन्होंने ही बताया, इन्होंने ही लिखा कि जो अर्थ का जो शेप है वो क्या है, स्फेरिकल, ठीक है। चलिए लास्ट क्वेश्चन है हमारा, what is the shape of the Milky Way galaxy? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट एग्जाम में बहुत बार पूछ चुका है। तो अपना जो मिल्की वे गैलेक्सी है, ठीक है, उसका शेप क्या है, उसका शेप क्या है? जियोइड, स्पाइरल या फिर इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा स्पाइरल, ठीक है, इसके अंदर अर्थ और सोलर सिस्टम आ रहा है टोटल अपना, ठीक है। तो जो स्पाइरल जो शेप है वो किसका है, मिल्की वे गैलेक्सी का, ठीक है। तो चलिए कवर हो गया आज का हमारा 232 नंबर वीडियो। आई होप आप सभी को बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने को मिला होगा और बहुत आसानी तरीके से समझ में भी आ गया होगा। तो ऐसे ही वीडियोस को पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। गवर्नमेंट जॉब का अगर प्रिपरेशन करते हो आप तो जरूर मेरे चैनल के साथ जुड़ जाइए। GK पोर्शन आपका बहुत स्ट्रांग हो जाएगा, ठीक है। तब तक के लिए thanks for watching the video, मिलते हैं फिर एक और नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए थैंक यू।